17 जुलाई साल 1942 को फ्लाइंग ओफिसर निर्मल जीद सिंग सेखों का जन्म पंजाब रांत के लुधियाना में हुआ निर्मल जीद सिंग उन्हें किस भारतीय जावाजू में से एक हैं जिने भारत के सर्वोच सेनिय लंकरण परमवीर चक्र से नवाजा गया साल 1971 के भारत पाकिस्तान युद्ध के दोरान 14 दिसम्बर को जब 6 पाकिस्तानी सेबर जेट विमानू ने श्रीनगर एर फिल्ड पर हमला किया तब निर्मल जीद सिंग सुर्क्षा टुकली की कमान समालते हुए 18 स्क्वाटरन के साथ वहां तैनाथ थे हवाई हमले के दोरान उडान भरने के प्रियास में अपने जीवन के पनभा की बिना फ्लाइंग ओफिसर निर्मल जीद सिंग सेखो ने उडान भरी और तुरंत हमलावर सेबर की एक जोड़ी को मार गिराया इस समय तक चार और पाक सेबर विमान अपने विवान के मदद के लिए वहां आ पहुँचे जिसके बाद उनके विमान को एक सेबर ने मार किराया शहीद होने के बावजूद फ्लाइंग ओफिसर सिखो ने सर्वोच वीरता और दिरन संकल्प से वायू सेना की परमपराओं में नई उचाईयां स्थापित की जिसके लिए उन्हें परमवीर चक्र से सम्मानित किया गया